Hello and welcome students. So welcome to the YouTube channel of Aasawa Brothers Junior College. Myself Professor Samkit Rao का, और मैं यहाँ पर आपको class 11th में COMMERCE में आज जो हमारा वीडियो है उसमें मैं आपको बताऊंगा कि 11th COMMERCE में आपको सब्जेक्ट्स कौन से कौन से लेने हैं और मैं आपको कौन से सब्जेक्ट सिखाने वाला हूँ। तो ठीक है, हम शुरू करते हैं। और एक बात, अगर आपको class 11th के ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियोस, ऑनलाइन लेक्चर्स आपको करने हैं, ओके, तो आपके लिए सबसे बेस्ट चैनल रहेगा Aasawa brothers जूनियर COLLEGE का। ओके, सो फटाफट आपने सब्सक्राइब कर लेना है और बेल आइकन को दबा लेना है for latest update of class 11th videos. Okay, thank you. चलो कंटिन्यू करते हैं। सो, बात करते हैं, हम जब 11th COMMERCE में आए, राइट, हमने first of all welcome to everyone in 11th commerce. Okay, तो COMMERCE होता क्या है ये आज हम देखेंगे, एज वेल एज COMMERCE में हमें सब्जेक्ट्स कौन से कौन से अवेलेबल है वो हम देखेंगे। अगर देखा जाए ब्रॉडली, अगर देखा जाए तो COMMERCE फील्ड में दो तरीके के सब्जेक्ट्स आपको आएंगे, एक है कंपलसरी सब्जेक्ट और दूसरा रहेगा ऑप्शनल सब्जेक्ट। टोटली छह सब्जेक्ट की पढ़ाई आपको करनी है। ओके, सो कंपलसरी सब्जेक्ट में आपको सबसे पहले आएगा अकाउंट्स, जो कि होता है COMMERCE फील्ड का बेस, जिसको हम बात करते हैं। क्लास 11 से आपको उसके ऊपर, ये सब्जेक्ट के ऊपर अच्छे से ध्यान देना होगा, क्योंकि होता क्या है अकाउंट्स में, अगर आप COMMERCE फील्ड में आ रहे हो तो आपको अकाउंट्स आना ही चाहिए। तो भाई क्वेश्चन मार्क आएगा कि हमें COMMERCE में पढ़ना क्या है। तो class 11th लेवल पे आपको बेसिक सिखाया जाएगा अकाउंट्स का। ओके, अभी अप टू टेंथ तो आपके पास आ, सब कुछ था, मतलब सारे सब्जेक्ट लगभग सेम ही चलते थे, वही मैथ्स, वही मराठी, हिंदी, इंग्लिश वगैरह वगैरह। बट यहाँ पर आपके कुछ सब्जेक्ट्स चेंज हो जाएंगे। ओके, उसमें सबसे पहला चेंज है आपका अकाउंट्स का, जिसमें आपको journal entries, ledgers, trial balance क्या होता है, कोई भी ट्रांजेक्शन आप कर रहे हो तो उसको रिकॉर्ड कैसे करें, इसका बेसिक नॉलेज आपको मिलेगा। और COMMERCE फील्ड में हो तो अकाउंट्स तो आना ही चाहिए। सेकेंड कंपलसरी सब्जेक्ट की बात करते हैं, वो है इकोनॉमिक्स। आज के कंडीशन में इकोनॉमी के ऊपर ध्यान देना बहुत जरूरी है और उसके बारे में नॉलेज होना बहुत जरूरी है। और इकोनॉमिक्स ही ऐसा सब्जेक्ट है जो आपके कंट्री की ट्रेडिंग है या फिर जो बेसिक इकोनॉमिक नॉलेज है उसके बारे में आपको ज्ञान देगा या समझाएगा, बेसिक जो है वो आपको समझाएगा। ओके, माइक्रो इकोनॉमिक्स क्या होता है, मैक्रो इकोनॉमिक्स क्या होता है, इसके बारे में आपको नॉलेज देगा। फिर आता है तीसरा आपका सब्जेक्ट इंग्लिश, जो कि लैंग्वेज है, एंड इंग्लिश आपको बचपन से लेके अभी तक आपको रहेगा ही और आगे भी कंटिन्यू ही होते रहेगा। फिर आएगा organisation of commerce and management. ये थोड़ा नया सब्जेक्ट है और इसको हमें एज अ syllabus नहीं देखना है, इसको हमें इंटरेस्टिंगली पढ़ना है, क्योंकि ये सब्जेक्ट बहुत बहुत ज्यादा इंटरेस्टिंग है।
इस सब्जेक्ट में आपको समझेगा कि बिजनेस होता क्या है, COMMERCE होता क्या है। बेसिकली मैं पहले बताना भूल गया, COMMERCE मतलब बेसिकली अगर वर्ड का मीनिंग देखें तो COMMERCE का मतलब होता है ट्रेड। अभी ट्रेड अलग अलग तरीके से हो सकता है, उसके बारे में डिटेल जो इंफॉर्मेशन आपको चाहिए, डिटेल जो इंफॉर्मेशन आपको मिलेगी वो मिलेगी ये सब्जेक्ट में, organisation of commerce and management, जिसको ही बी एस टी भी बोला जाता है, बिजनेस स्टडीज भी बोला जाता है। लेकिन हम बात कर रहे हैं state board of Maharashtra 11th की, तो यहाँ पर वो सब्जेक्ट का नाम है organisation of commerce and management. Okay, so इसमें अलग-अलग तरीके के मैनेजमेंट के नॉलेज आपको मिलेगा, देन COMMERCE का नॉलेज आपको मिलेगा, बिजनेस का नॉलेज आपको मिलेगा। तो ये सारी चीजें हम यहाँ पर देखेंगे। तो ये बात हो गई कंपलसरी सब्जेक्ट की। अब बात करते हैं ऑप्शनल सब्जेक्ट की। तो ऑप्शनल सब्जेक्ट में आपको सबसे पहले आएगा मैथमेटिक्स और सेक्रेटेरियल प्रैक्टिस। इसके अलावा भी अलग-अलग सब्जेक्ट हो सकते हैं बेस्ड ऑन योर COLLEGE, आप कौन सा COLLEGE ऑप्ट करते हो। ओके, जैसा COLLEGE में सब्जेक्ट्स रहेगा उसके हिसाब से आपको चॉइस करना पड़ेगा, but as per my opinion mathematics is best. Okay, क्योंकि एसपी जो है सेक्रेटेरियल प्रैक्टिस, उसका नॉलेज आपको थोड़ा-थोड़ा OCM में मिलेगा ही, इकोनॉमिक्स में मिलेगा ही। ये एसपी जो सब्जेक्ट है ये थियोरेटिकल सब्जेक्ट रहेगा। देन उसके बाद में सेकंड लैंग्वेज आती है। सेकंड लैंग्वेज में अलग-अलग ऑप्शन आपके पास है, जैसे कि हिंदी है, इंग्लिश है, पाली है, मराठी है, उर्दू है। देन उसके बाद में इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी है, जिसको आईटी भी बोला जाता है, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत अच्छी चीज़ है। आपको आज के कंडीशन में जो इलेक्ट्रॉनिकल नॉलेज चाहिए वो आपको 11 से ही मिलना स्टार्ट हो जाएगा। एच टी एम एल क्या होता है, कोडिंग क्या होता है, लैंग्वेजेस क्या होती है, ये सारी चीज़ें धीरे-धीरे आपको नॉलेज मिलेगा आईटी सब्जेक्ट में। एज वेल एज इसके अलावा भी बहुत सारे सेकंड लैंग्वेज होते हैं based on your college, college में कौन सा सब्जेक्ट आपका अवेलेबल है। तो बोलने का मतलब यही है कि आपको 11th COMMERCE में आप आ रहे हो, सब्जेक्ट चॉइस करोगे तो सब्जेक्ट चॉइस करते समय ये चार सब्जेक्ट आपको ध्यान में रखना है। ओके, सो आगे बढ़ते हैं हम, हम बात करते हैं एक सब्जेक्ट के बारे में जिसका नाम है organisation of commerce and management. तो ये सब्जेक्ट मैं आपको बताने वाला हूँ, मैं पढ़ाने वाला हूँ। अ, मेरा ये सब्जेक्ट पढ़ाने में लगभग चार साल का एक्सपीरियंस है। पास्ट चार ईयर से मैं ये सब्जेक्ट पढ़ा रहा हूँ। थियोरी सब्जेक्ट है, बट थियोरी से ज़्यादा ये प्रैक्टिकल सब्जेक्ट है, ऐसा मैं बोलूँगा। आपको लिखना तो थियोरी है लेकिन प्रैक्टिकल सब्जेक्ट है। तो प्रैक्टिकल क्यों है, मैं क्यों बोल रहा हूँ ये चीज़? तो इस सब्जेक्ट में आपको ऑर्गेनाइज करना, ट्रेडिंग को एज वेल एज मैनेज करना, देखो नाम में ही सब कुछ छुपा है। ऑर्गेनाइज करना, जो भी टास्क आप करते हो डे टू डे लाइफ में या फिर जो बिजनेस लाइफ में, और उसके साथ साथ जो ट्रेडिंग है और मैनेजमेंट है उसको कैसे मैनेज करना है या उसको कैसे ऑर्गेनाइज करना है, ये चीज़ आप यहाँ पर सीखोगे।
तो इस सब्जेक्ट में आपको नॉलेज मिलेगा रिलेटेड टू बिजनेस, बिजनेस कैसा करना है, बिजनेस में मार्केटिंग कैसा होता है, बिजनेस के अलग-अलग टाइप्स क्या है, फॉर्म्स ऑफ बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन क्या है, सपोर्टिंग सर्विसेज क्या है बिजनेस की, ये सारी चीज़ें आपको 11th और 12th में सीखने को मिलेगी। और देखा जाए तो बहुत ही बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग है। आप COMMERCE फील्ड में आए हो, COMMERCE फील्ड का जो बेसिक नॉलेज आपको चाहिए होता है वो दो साल में आप सीखने ही वाले हो। ओके, तो आप बोलोगे सर बेसिक नॉलेज और दो साल में सीखेंगे ना। देखो नॉलेज कैसा होता है, धीरे धीरे बढ़ते जाता है। ओके, सो ये जो COMMERCE का नॉलेज आप लेने वाले हो या OCM में जो आप नॉलेज लेने वाले हो वो आपको लाइफ टाइम यूज होगा। आप कहीं पे भी जाओ, प्रैक्टिकल जो आप ट्रांजैक्शन करते हो, ओके, जैसे कि आपको घर पे मम्मा ने बोला, आपके आपके मम्मी ने बोला कि हम दुकान से जाके ये ये सामान लेके आओ, वहाँ पर भी आप ट्रांजैक्शन कर रहे हो, वहाँ पर भी आप COMMERCE का यूज़ कर रहे हो। ओके, वो दुकानदार आपको बिल देगा, वो बिल आप चेक करोगे, बिल आप चेक करने के बाद में उसको पेमेंट दोगे, पेमेंट देने के बाद में जो एक चेंज बचेगा वो वापस लोगे, ये ट्रांजेक्शन कर रहे हो। ओके, अभी आप कौन से दुकानदार के पास जाओगे तो क्या रेट मिलेगा। ओके, दुकानदार भी अलग अलग तरीके के हो सकते हैं। ओके, स्मॉल ट्रेडर हो सकता है, बिग ट्रेडर हो सकता है, मॉल्स होते हैं, होलसेलर होता है, रिटेलर होता है। ये सारी बेसिक चीजें जो है ना वो हम इस सब्जेक्ट में पढ़ने वाले हैं। ठीक है, सो uh, आपको दिख रहा होगा साइड में ये टेक्स्ट बुक आया है, ये आपका 11th STATE BOARD का टेक्स्ट बुक है। ओके, इसका पीडीएफ आपको अवेलेबल हो जाएगा, या फिर अगर किसी को चाहिए होगा ओके तो कमेंट बॉक्स में आपने कमेंट कर देना है, मैं आपको लिंक शेयर कर दूंगा। ठीक है, तो आगे बढ़ते हैं। सो, uh, बहुत से स्टूडेंट्स जो uh, मतलब COMMERCE लेते हैं, मेरे पास जो भी स्टूडेंट आए तो सब स्टूडेंट्स को मैं सिर्फ एक ही सवाल पूछता हूँ कि आपने COMMERCE लिया, आपने COMMERCE लिया, बट वाई, क्यों आपने COMMERCE ऑप्ट किया है? ठीक है, तो बच्चे बोलते हैं कि सर हमें आगे जाके बिजनेस करना है। बच्चे बोलते हैं सर हमें जाके आगे प्रोफेशनल कोर्स करना है या फिर एमबीए करना है। ओके, एमबीए सुनना ही होगा। ओके, देन उसके बाद में बोलते हैं कि हमारे पास ऑप्शन है सर, हम प्रोफेशनल करियर कर सकते हैं, सीए कर सकते हैं, सीएस कर सकते हैं, सीएमए कर सकते हैं, सीपीए कर सकते हैं जो कि यूएस का कोर्स है। ओके, सीआईएमए कर सकते हैं, अलग अलग कोर्सेज, प्रोफेशनल कोर्सेज हम जिसे बोलते हैं वो चीज़ हम कर सकते हैं। या फिर उसका नेक्स्ट ऑप्शन है आपके पास बैंकिंग में हमें करियर करना है सर, हमें बैंकिंग सेक्टर में जाना है, बैंक में मैनेजर बनना है या फिर अच्छे अच्छे पोस्ट पे जाना है, पीओ एसओ जो भी होता है वो। तो ये सब कुछ मुझे बहुत से स्टूडेंट आंसर देते हैं कि सर हमने COMMERCE इस चीज़ के लिए किया। ओके, बट इन सारी चीज़ों का जो बेस रिक्वायर्ड होता है कि COMMERCE होता क्या है, COMMERCE में अभी जैसे कि आप, आप जाके एमबीए करते हो, ठीक है, एमबीए इन मार्केटिंग करते हो, मार्केटिंग कर रहे हो मतलब आपको अलग-अलग जगह पे जाकर आपको आपका प्रोडक्ट बेचना पड़ेगा, अलग-अलग लोगों से बात करना पड़ेगा। तो कौन से सेक्टर में आपको जाना है, सोल ट्रेडिंग में जाना है या फिर पार्टनरशिप फर्म को आपको टारगेट करना है या फिर कंपनीज को आपको टारगेट करना है, ये चीजें आपको समझनी पड़ेगी।
और एक बात, अगर आपको बिजनेस करना है तो बिजनेस करना है तो छोटे लेवल पे करना है या बड़े लेवल पे करना है, ग्रैंड लेवल पे करना है, ओके, उसमें जो बेसिक चीजें रिक्वायर्ड होती है जैसे कि कैपिटल, अभी ये अलग-अलग टर्म्स आएंगे, अगर कोई टर्म आपको समझ में नहीं आ रहा है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करिए या फिर मुझे आप टेक्स्ट भी कर सकते हो, ओके, या फिर हमारे website पे जाकर भी कुछ आपके डाउट्स होंगे तो वो क्लियर कर सकते हो, ओके। तो बेस्ट ऑप्शन तो रहेगा कि कमेंट कर दो, मैं आपको रिप्लाई दूंगा, ओके। सो बहुत से ऐसे वर्ड, नए नए टर्म्स आपको यहाँ पर सीखने को मिलेंगे इस सब्जेक्ट में, कैपिटल, लायबिलिटीज, ओके। तो ये सारी चीज़ों का नॉलेज आपको इसी सब्जेक्ट में मिलेगा जिसका नाम है organisation of commerce and management, जिसको हम शॉर्टकट में बोलते हैं O C and M, okay. तो हम बात करते हैं हमारे syllabus में टॉपिक्स कौन से कौन से हैं, ओके, कौन से कौन से टॉपिक को हमें ध्यान देना पड़ेगा एंड then उसके टॉपिक में हमें पढ़ना क्या है, ठीक है। तो इसके बारे में बात करते हैं class 11th के जो OCM के टॉपिक्स है वो, ठीक है। तो टॉपिक में अभी यहाँ पर मैं इंडेक्स ओपन करता हूँ कि हमारे टॉपिक कौन से कौन से हैं। तो फर्स्ट टॉपिक हमारा आ रहा है जो कि आपको दिख रहा है साइड में यहाँ पर, introduction of commerce and business, okay. तो सबसे पहले ऑफ कोर्स यार syllabus स्टार्ट कर रहे हो, नया सब्जेक्ट है, नया कुछ सब कुछ कर रहे हो, तो सबसे पहले आपका ऑप्शन क्या रहेगा, INTRODUCTION का, कि COMMERCE होता क्या है, बिजनेस होता क्या है। इसके बारे में हम INTRODUCTION लेंगे जिसमें हम देखेंगे कि बिजनेस क्या होता है, उसके कैरेक्टरिस्टिक्स क्या है, देन प्रोफेशन क्या है, एम्प्लॉयमेंट क्या है, फिर ट्रेड क्या है, ये सारी चीजें हम देखेंगे, ओके। टॉपिक टू, टॉपिक टू दिया है आपको ट्रेड। ट्रेड अलग-अलग तरीके से है, आप विद इन टेरिटोरियल बाउंड्रीज कर रहे हो या आउटसाइड टेरिटोरियल बाउंड्रीज कर रहे हो, गुड्स आप इंडिया से बाहर भेज रहे हो या बाहर से इंडिया में आ रहे हैं, तो उसको क्या बोलते हैं, इंपोर्ट क्या होता है, एक्सपोर्ट क्या होता है, एक्स्ट्रापोर्ट क्या होता है, ये सारी चीजें ट्रेडिंग के बारे में हम सीखेंगे। और अलग-अलग तरीके की ट्रेडिंग होती है, जैसे कि होलसेल ट्रेड होता है, रिटेल ट्रेड होता है, मैन्युफैक्चर ट्रेड होता है, ये क्या होता है इसके बारे में हम नॉलेज लेंगे टॉपिक नंबर टू में जो आपके सामने दिख रहा है। उसके बाद third topic small scale business, small scale industries और स्मॉल स्केल बिजनेस, ओके। अभी ये क्या है स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज? आजकल आप देख रहे होंगे, बहुत सा आपको न्यूज़ में सुनने को मिल रहा होगा एमएसएमई सेक्टर, ओके, यानी कि micro small and medium enterprise, या फिर हम बोल सकते हैं स्मॉल बिजनेसेस, जिनको आ, सरकार ने अभी कुछ लोन वगैरह देने की फैसिलिटी दी है, क्योंकि हमें आत्मनिर्भर भारत बनना है, ओके, खुद में मतलब इंडिया में हमें प्रोडक्शन बढ़ाना है, तो छोटे-छोटे बिजनेस जब बड़े होंगे, प्रोडक्शन बढ़ाएंगे, तब जाकर इंडिया बड़ा होगा। तो ये छोटे बिजनेस होते क्या है, स्मॉल बिजनेसेस होते क्या है, कैसे वो फंड रेज करते हैं, कैसे उसको हमें फॉर्म करना है, उसके एडवांटेजेस क्या है, डिसएडवांटेजेस क्या है, ये चीज हम इस टॉपिक में पढ़ेंगे। तो हम बात कर रहे थे टॉपिक नंबर थ्री की। फिर topic number four and topic number five सबसे इंपॉर्टेंट, पूरे syllabus में ये सबसे इंपॉर्टेंट रहेगा। अगर देखा जाए तो लास्ट ईयर ये syllabus न्यू न्यू syllabus आया है, अपडेट हुआ है। पहले ओल्ड syllabus में ये जो टॉपिक है टॉपिक नंबर फोर वो आपको ट्वेल्थ में था, बट अभी उन्होंने 11th में ही ला लिया क्योंकि उनको भी समझ में आ गया कि ये बेसिक है, ये बेस आपको 11th में ही करना जरूरी है। तो ये टॉपिक आपको बताता है forms of business organisation. Okay, अभी चार और पांच के बारे में हम कलेक्टिवली बात करेंगे, पार्ट वन एंड पार्ट टू। तो part one forms of business organisation में आपको दिया जाएगा प्राइवेट सेक्टर के कौन से कौन से टाइप के ऑर्गेनाइजेशन होते हैं। जैसे कि हमारे घर के बाजू की मामा की जो दुकान होगी, किराना शॉप, ओके, वो होगा सोल ट्रेडिंग कंसर्न। अगर थोड़ा बड़ा हम करते हैं, दो लोग एक साथ में आके बिजनेस कर रहे हैं, पार्टनरशिप फर्म। अगर उससे थोड़ा बड़ा हम देखते हैं कि जो पुश्तैनी बिजनेस है, फैमिली में बिजनेस चलते आ रहा है, ज्वाइंट हिंदू फैमिली बिजनेस। अगर हम बात करते हैं कुछ लोग एक साथ में आके कुछ बिजनेस कर रहे हैं लोगों के भलाई के लिए, सर्विस को मोटिव रख के, तो कोऑपरेटिव सोसाइटीज। अगर हम बात करते हैं टाटा, बिरला, अंबानी, ये बड़े-बड़े जो बिजनेस चला रहे हैं वो कॉर्पोरेट सेक्टर यानी कि कंपनीज। तो ऐसे जो अलग-अलग फॉर्म ऑफ बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन है उसके बारे में डिटेल स्टडी हम इस टॉपिक नंबर वन में करेंगे, जिसको हम बोलते हैं private sector organisation, topic number four. Then बात करते हैं टॉपिक नंबर फाइव के बारे में। टॉपिक नंबर फाइव में हम देखेंगे कि forms of organisation part two जिसको बोला गया है वो है पब्लिक सेक्टर। गवर्नमेंट के अंडर कौन से कौन से अंडरटेकिंग आते हैं उसके बारे में हम देखेंगे। स्टैट्यूटरी कॉर्पोरेशन क्या होता है, फॉरेन कंपनी क्या होता है और डिपार्टमेंटल ऑर्गेनाइजेशन क्या होता है, इन सब के बारे में हम डिस्कस करेंगे। नेक्स्ट बात करते हैं इंस्टीट्यूट सपोर्टिंग बिजनेस। ओके, ऐसे इंस्टीट्यूट जो बिजनेस को सपोर्ट करते हैं, मतलब ऑफ कोर्स बिजनेस को सपोर्ट करने वाले बहुत सारे इंस्टीट्यूट होते हैं, जैसे कि बैंकिंग सेक्टर है, जो अलग-अलग टाइप के बैंक्स है जो कि लोन प्रोवाइड करने के लिए हेल्प करता है। जैसे कि आजकल देखोगे आप तो अ, मैंने थोड़ी देर पहले भी आपको डिस्कस किया कि जो स्मॉल स्केल बिजनेस है उनको फंड प्रोवाइड करने का या एमएसएमई सेक्टर को फंड प्रोवाइड करने का काम हो रहा है। तो ये किसके थ्रू हो रहा है? जो इंस्टीट्यूट्स है जो बिजनेस को सपोर्ट करते हैं, लाइक सिडबी, आपने सुना नहीं होगा पहले बट हम डिटेल देखेंगे आगे। सिडबी जैसे कि small industrial development bank of India या फिर NABARD, national bank for agriculture and rural development, ये अलग-अलग बैंक्स है या इंस्टीट्यूशन है जो कि फाइनेंस प्रोवाइड करने का काम करते हैं, सो जो बिजनेस को सपोर्ट करते हैं। उसके बाद लास्ट टॉपिक जो कि बिजनेस इन्वायरमेंट से रिलेटेड है, उसके बाद भी एक टॉपिक है जो है मैनेजमेंट का topic. Okay, so business environment में हम देखेंगे कि सराउंडिंग क्या होता है, माइक्रो इन्वायरमेंट क्या होता है बिजनेस का, मैक्रो इन्वायरमेंट क्या होता है बिजनेस का। ठीक है बच्चों, तो बेसिकली अगर देखा जाए तो इस वीडियो में हमने देखा कि सबसे पहले COMMERCE में सब्जेक्ट्स कौन से कौन से लेना है, राइट। देन उसके बाद में हमने देखा सब्जेक्ट्स तो हमने ले लिए, बट सब्जेक्ट्स लेने के बाद हमें जो इंटरेस्टिंग सब्जेक्ट हमारा है वो है COMMERCE का organisation of commerce and management. तो उसमें हमें कौन से कौन से टॉपिक्स हैं, ओके। तो नेक्स्ट वीडियो हमारा आएगा कि हमारा जो फर्स्ट टॉपिक है उसके रिलेटेड टॉपिक नंबर वन जो कि है introduction of commerce and management. तो होप सो आपको वीडियो पसंद आया होगा तो एक लाइक और शेयर कर देना और चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए भूलना मत, क्योंकि इसमें आगे चल के मैं बहुत सारे वीडियोस डालूंगा organisation of commerce and management से रिलेटेड। एंड अगर आपको COLLEGE से रिलेटेड कुछ इन्फॉर्मेशन चाहिए होगी तो आप डीएम कर सकते हो या कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हो, जो कि आपके लिए हेल्पफुल रहेगा और हमें भी हेल्पफुल रहेगा आपसे कम्युनिकेट करने के लिए। So thank you very much.